सब्सक्राइब को कुपोर्शन के अभीशाप से मुक्त करने के लिए मुख्यमंतरी वुपेश पगेले मुख्यमंतरी सुपोर्शन योजना शुरुआत की है ऐसे योजना के तहद आने वाले तीन साल में प्रदेश को कुपोर्शन और अनिमिया के कलंग से मुक्ति की रणनीती तयार की गई है गांधी जोयन्ती के देर शुरू की गई इस योजना को कुपोर्शन के खिलाफे के बड़ी लड़ाई के रूप में देखा जा रहा है महिला एवंबाल विकास विभाग और स्वास विभाज द्वारा संच शालित मुख्यमंत्री सुपोशन योजना के तहद पंचायतों और महिला स्वसाहता समुहों के माध्यम से कुपोशित बच्चों और एनिमिक महिलाओं को गर्भ और पौश्टिक भोजन प्रतिजिन उपलंध कराया जा रहा है इस रणनीती में 0-5 वर्ष के कुपोशित बच्चे 15-49 वर्ष की कुपोशन और एनिमिया से प्रेडित महिलाओं को पंचायतों और महिला समुहों के माध्यम से पौशिक गर्म भोजन उपलभ कराया जा रहा है कि जो पौशित बच्चे हैं उनके लिए भोजन के बिवस्ता होना चाहिए उसके मुख्यमंत्री हाट बजार क्लिनिक और मुख्यमंत्री सुपूशित योजना यह हम लोग उने शुरू किया सहरी चेतर में भी मुख्यमंत्री सहरी क्लिनिक योजना के सुरुबात की है जिसमें स्वास्त के विशेश ध्यान दिया जा रहा है ताकि 36 गड़ के लोगों सुपोशन के लिए जाग रुप किया जा रहा है योजना के तहर कुपोशिक और एनीम्या पेड़ित बच्चों के लिए अलग-अलग मेनू बना कर पौश्टिक भोजन कराया जा रहा है इसी तरह एनीमिक महिलाओं के लिए भी जिशेश रुप से मेनू का निधारण किया गया है पौशन अभियान चलाने के लिए हमारे सम्माने मोख्य मंतरी जी पूरे जोर सोर से पूरे प्रदेश से हमको पौशन कर से मिटाएंगे इसकी कारी योजना बना लिया है सभी विभाग मिलके इस काम को अंजाम देने के लिए सभी विभाग को ने देशित कर दिया गया ये सिर्फ महिलाओं वालविकास विभाग के काम नहीं इसमें स्वास विभाग भी है पीएची विभाग भी है आपके ग्रामिन विकास विभाग भी है इस तरह से जो इन विभाग है वो बहुत महत्तुपूर्ण इनमें कार्य करेंगे गौर्ट अनब है कि रास्त्री परिवार स्वासे सर्वे के अनुसार 36 गर राजी में 5 वर्ष से कम आयू के लगभग 37.7 प्रतिशत बच्चे कुपोशिक हैं जबकि देश में 35.7 प्रतिशत कुपोशिक बच्चों का उसत दर्ज़ है ऐसे ही 15 से 49 वर्ष की 47 प्रतिशत महिला जबकि भारत में 53.1 प्रतिशत महिलाओं को एनेमिक दर्ज किया गया है इस विकष इस्थिति को दूर करने और कुपोशन एवं एनेमिया को जड़ से समाप्त करने के उद्देश से मुक्य मंतरि सुपोशन अभियान का संचालंग किया जा रहा है स्रीम भूपेश पगेल के इस ज्रीम प्रोजेक्ट से आने वाले दिनों में सकारात्मक परिणाम सामने आएंगे